हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं झारखंड पुलिस में टोटल चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पद के लिए जो भर्ती आया हुआ है उसका आवेदन शुरू हो गया है। तो आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे आवेदन कर सकते हैं मैं आपको बताने वाला हूं। किस प्रकार फॉर्म को फिलअप करेंगे ताकि थोड़ा सा भी गलती ना हो, क्योंकि थोड़ा सा गलती आपको बहुत ज़्यादा दुख में पहुंचा सकता है। इसीलिए वीडियो को स्किप ना करें और वीडियो को बारीकी से देखें। तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं झारखंड कांस्टेबल पुलिस का जो फॉर्म फिलअप हो रहा है यानी ऑनलाइन अप्लाई किया जा रहा है, तो बिल्कुल आप अपने मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं। कैसे? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल को ओपन करना है और गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आपको जे एस एस सी यहाँ पे टाइप कर देना है और उसके बाद थोड़ा सा वेट कर लेना है। थ्री डॉट है, थ्री डॉट पे क्या कीजिएगा, क्लिक कीजिएगा। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद ऊपर की ओर स्क्रॉल कीजिएगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में डेस्कटॉप साइट है तो ठीक है और नहीं है तो इस पर टिक मार्क कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो फर्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है आप लोग देख सकते हैं home Jharkhand staff selection commission, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस खुलकर आएगा तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है अप्लाई फॉर्म, यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई फॉर्म, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आप लोग देख सकते हैं अप्लाई करने का ऑप्शन है। तो यहाँ पे आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे online for J C C E लिखा हुआ है दो हज़ार तेईस, तो आपको क्या करना है, अप्लाई न्यू पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ओके कर देना है। अप्लाई now पे क्लिक करने के बाद ओके करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे टिक टिक मार्क आप लोग देखते हैं छूटा हुआ है, तो फिर यहाँ से क्या करना है, क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है, ऑनलाइन अप्लाई जो इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा लिखा हुआ है अप्लीकेंट नेम, फर्स्ट नेम, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे फर्स्ट नेम लिखना है। जैसा कि मेरा नाम कुंदन कुमार राज है तो मैं लिखूंगा यहाँ पे कुंदन कुमार, यहाँ पे लिखूंगा कुंदन कुमार। उसके बाद लास्ट नेम लिखूंगा राज, जैसे मेरा लास्ट नेम आपको यादव या जो कुछ भी हो सकता है। उसके बाद लिखा हुआ है दोस्तों अप्लीकेंट फुल नेम, कहने का मतलब कुंदन कुमार राज, तो यहाँ आप लिखेंगे कुंदन कुमार राज, जैसा कि आपका जो नाम होगा वही लिखिएगा। फिर यहाँ पे आप लोग क्या कीजिएगा, अपने डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कीजिएगा, जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है कैलेंडर के अनुसार डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है और डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट यहाँ पे कर लीजिएगा कैलेंडर के अनुसार। और डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, आपको अपने पिताजी का नाम लिखना है। फादर का जो नाम होगा जैसे मोहन दास, तो मोहन दास, माता का नाम श्रीमती देवी, तो श्रीमती देवी हो गया। यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल हो तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है, जो भी आपके मोबाइल नंबर अल्टरनेट रखे हुए हैं उसी मोबाइल को, फिर उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, दोबारा टाइप करना है। यहाँ पे अपना आधार कार्ड का जो नंबर है बारह डिजिट का, उस नंबर को डालना है। यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करना है, जो भी मैं बता रहा हूँ यह कंपलसरी है डालना। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेशनलिटी चूज करना है, इंडिया के तो आप इंडिया के। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है विजिबल मार्क्स, तो यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, आपके शरीर में जो भी कहीं कटा फटा या जो कुछ भी फेस पे निशान होगा यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मार्क्स टू लिखा हुआ है विजिबल, तो इस पर क्या करना है, आपको है तो लिखिएगा, नहीं कटा फटा कहीं है तो छोड़ दीजिएगा, यह मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों दिया हुआ है लैंग्वेज पेपर टू, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे लैंग्वेज पेपर वन होना चाहिए, लेकिन आगे से ही यह गड़बड़ दिया गया है, क्योंकि आपको मैं बता दूं लैंग्वेज पेपर में हिंदी, इंग्लिश या जो कुछ भी है आपको चूज करना है। पेपर टू दिया गया है लेकिन यहाँ पे पेपर वन होना चाहिए, तो क्या कर दिए है, पेपर वन होना चाहिए तो यहाँ पे टू लिख दिया है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या करना है, जो भी भाषा में आप एग्जाम देना चाहते हैं उसी भाषा को सिलेक्ट कीजिएगा, जैसे उर्दू, संथाली, बंगला या जो कुछ भी हो। तो आप लोग क्या कीजिए, जिस भाषा में आप लोग देना चाहते हैं एग्जाम, हिंदी, इंग्लिश, उस पर आपको सिलेक्ट सिलेक्ट सेलेक्ट कर देना है। मैं यहाँ पे हिंदी में दूंगा तो हिंदी पे टिक कर दूंगा। उसके बाद आपको क्या करना है, मैरिटल स्टेटस चूज करना है, तो अगर आपका शादी हो गया है तो मैरिड, अगर शादी नहीं है तो अनमेरिड पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद विशेष ध्यान यहाँ पे आपको देना है, मैं आपको बता दूं यहाँ पे लिखा है वैकेंसी टाइप, तो वैकेंसी टाइप यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे नोटिफिकेशन आया हुआ था, चलिए मैं आपको नोटिफिकेशन पे ही दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों वहाँ पे आप लोग देख रहे थे लिखा हुआ था वहाँ पे बोथ और ब्लॉक लॉग लिखा हुआ था, रेगुलर लिखा गया था। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जिस मगर कैटेगरी में ज़्यादा वैकेंसी है उस कैटेगरी में आप लोग सिलेक्ट करते हैं कर सकते हैं या कहीं और भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे तो भाई रेगुलर में जाना है तो मैं रेगुलर पे क्लिक करूँगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, वैकेंसी टाइप में जो कुछ भी हो रेगुलर टाइप कर दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्या आप झारखंड के हैं तो यस कीजिएगा, अगर झारखंड के नहीं है तो नो कीजिएगा। तो मैं आपको बता दूं अगर आप झारखंड के रहेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन खुल जाएगा, लेकिन आप झारखंड के नहीं हैं तो आपको क्या करना है दोस्तों, मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो एस किया है एस किया है इस पर नो कीजिएगा। लेकिन इससे पहले समझ लीजिए, झारखंड के हैं तो आपको यहाँ पे रेसिडेंट सर्टिफिकेट का यहाँ पे नंबर भी देना हो सकता है, कैटेगरी आपको चूज करना सकता है करना पड़ सकता है कि आप ई बी सी है या बी सी है या एस सी एस टी है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और क्या किसी कोटा में जाना चाहते हैं, यानी तरह तरह के आप लोग क्लेम कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आप अदर स्टेट के हैं तो आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ पे जो झारखंड लिखा हुआ है यहाँ पे नो कर देना है। उसके बाद कैटेगरी आप लोग देखें जनरल हो जाएंगे आप। और उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आप लोग जिस भी बोर्ड से एग्जाम पास किए हैं, टेंथ यानी मैट्रिक जो पास किए हैं उसका नाम लिख देना है। तो आप लोग बिहार बोर्ड या जो कुछ भी बोर्ड का लिखा होंगे उसी से यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद पासिंग ईयर यानी कितने तारीख को आपको सर्टिफिकेट दिया गया है, जनवरी उन्नीस सौ दो कुछ दो हज़ार पाँच, दो हज़ार छः या जो कुछ भी दिया हुआ है उसे आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, रिजल्ट पे पास लिख देना है। उसके बाद अपना रोल नंबर जो होगा उस रोल नंबर को यहाँ पे टाइप करना है और रोल नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पे लिखा है ऑब्टेंड मार्क, तो आप लोग क्या करना है, मार्क्स यहाँ पे फिल करना है कि आपका कितना परसेंट नंबर है, कितना प्रतिशत नंबर है। तो यहाँ पे जो भी अस्सी परसेंट, पचासी परसेंट या साठ परसेंट जो कुछ भी हो आप लोग लिख सकते हैं। और आप लोग को मैं बता दूं कि यहाँ पे आसान से आप लोग लिख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे अपना एड्रेस को फिल करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैं यहाँ पे अपने ग्राम का नाम लिख दिया हूँ। लिखने के बाद यहाँ पे जैसे पोस्ट हो गया, यहाँ पे विलेज हो गया, और यानी अपना एड्रेस को आसानी तरीके से बारीकी से फिल कर लेना है ताकि किसी प्रकार की गड़बड़ी ना हो। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे गांव एड्रेस लिख लीजिएगा, पता एड्रेस लिख लीजिएगा पूरा, यहाँ पे विलेज का नाम लिख लीजिएगा। यहाँ पे जो विलेज का नाम लिखा हुआ है यहाँ पे क्या कीजिए, विलेज का नाम लिख लीजिएगा, यहाँ पर विलेज का नाम लिखिएगा। उसके बाद आप लोग क्या कीजिएगा, यहाँ पे जो स्टेट चूज करना है तो आप जिस भी स्टेट से आते हैं उस स्टेट का नाम चूज कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको कौन सा स्टेट का है तो आप लोग लिख लीजिएगा। मैं आपको बता दूं कि मैं मैं वेस्ट चंपारण से हूं तो वेस्ट चंपारण लिख दूंगा यहाँ पे, जैसा कि आप लोग देखते हैं मैं लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड लिख देना है आपको, मात्र पिन कोड लिखना है। तो मैं आपको बता दूं, और अगर आपका सेम एड्रेस है तो आपको क्या करना है, परमानेंट। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा है प्रीव्यू सबमिट, तो आपको क्या करना है, इस पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करना है। प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हुए खुलकर यहाँ पे आ जाएगा। अब आप लोग देख सकते हैं आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको क्या करना है, इसे बारीकी से देख लेना है कि किसी प्रकार की गड़बड़ी तो नहीं है। और दोस्तों बारीकी से देखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आएगा दोस्तों सेल्फ डिक्लेरेशन का, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे टिक मार्क लगा लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं जो भी कैप्चा में यहाँ पे दिया गया है इसे देख करके यहाँ पे टाइप कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे सबमिट एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप लोग देखते हैं सबमिट एंड नेक्स्ट लिखा हुआ है, इस पे क्लिक कर देना है। अब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। आपके सामने यहाँ पे एक मैसेज भी आ जाएगा आपके मोबाइल फ़ोन में। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप लोग देखते हैं यहाँ पे मेरा नाम लिखा हुआ है और यहाँ पे बताया गया है कि हाँ मेरा फॉर्म सबमिट हो गया है। आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर भी दिखाया जाएगा जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अब यहाँ पे लिखता है kindly fill the remaining stage on the payment gateway will active. कहने का मतलब दोस्तों आप लोग अभी तक झारखंड पुलिस का फॉर्म कभी नहीं भरे होंगे तो आप लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो इसे एक्टिवेट होने में दो दिन का टाइम लगता है। आप लोग लॉगिन कर करके आपको क्या करना है, चेक करते रहना है, इस रजिस्ट्रेशन आईडी से चेक करते रहना है कि हाँ आपका पेमेंट का ऑप्शन आया है या नहीं आया है। चलिए मैं इसे लॉगिन करके क्लिक करता हूँ। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको क्या करना है, जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला था इस पर क्लिक करना है, लिखना है और इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ लिखना है। इस कैप्चा को इस पर फिल फिल करके लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा तो कैप्चा भरने के बाद तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक और मैसेज यहाँ पे आ जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आप अभी पेमेंट नहीं कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि आप लोग दो दिन के बाद आकर फिर इसी पेज पे आइएगा और यहाँ पे जो लॉगिन है इस पे क्लिक करके आप लोग को लॉगिन होना है, उसके बाद पेमेंट का ऑप्शन आएगा। जैसा कि आप लोग देखे होंगे नोटिफिकेशन में ही दिया गया था कि दो दिन बाद ही पेमेंट होगा और उसके दो दिन बाद सिग्नेचर और फोटो अपलोड होगा, आपको पहले ही पता था। तो दोस्तों इस प्रकार आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, भर सकते हैं, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। अगर किसी प्रकार की दिक्कत भी होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।